हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू माई चैनल विने एक्विटी आज साथ अप्रेल है और यह जो है दो शेर में आपके लिए लेकर आया हूं और सबसे पहला जो शेर है यह स्टील ऑफरोटी ऑब इंडिया सेल इसके अंदर एक खरीदारी की जो है एक उपरचुनेटी मिल सकती है ह अच्छा खासा एक ब्रेकाउट हुआ है और दूसरा शेर है टीसी एस जिसके अंदर की ज्यादातर लोगों रिटेलर्स ने जो कि बाई किया हुआ है बाई बेक के अंदर और वह फसे हुए है अभी ज्यादातर लोग मेरे खियाल से इसके अंदर सेल नहीं कर पाए है तो और मेरे चनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी लेटेस्ट वीडियो के लिए जो की शेयर मार्केट में आपके लिए यूसफूल हो सके फॉर वेल्थ क्रियेट तो सबसे पहले हम बात करेंगे सेल इंडिया की इसका आज जो प्राइस है यह एक सो नो रुपे के ऊपर क्ल इसने तकरिवण 80 रुपे के असपास का लो बनाया तो तकरिवण यह आता हो गया था और अब जाके इसके अंदर जो की यह स्टील ओधरोटी अप इंडिया आप नाम से पेचन गया हो कि यह स्टील का कारोबार में है तो जो इस्टील के प्राइस अप हो रहे है तो इसके अब देखे तो यहां पर देखे तो यह फिर सो 145 रूपे का है बना कर इसके अंदर एक डाउंट्र हुआ था तो यह जो ट्रेंड लाइन है उपर की यह एक रिजिस्टन फेस कर रहा है यह जो है इसको हम बोले के लोवर है यह बना रहा था और यह लगा था अगर देखे हो कि यह सपोर्ट ले रहा था और इसके अंदर जो है यह भी जो है लोवर बटा रहा था तो इसके अंदर हुआ किया है यह भी आप देख लिए मैं थोड़ा से जूम कर लेता हूँ चार्ट को यहां पर देखे तो आप यह इस ट्रेंड लाइन को गोर से देखिए यहां प कर सकते हैं तो यह जो breakout हुआ है इसके अंदर अगर आपको current market price के उपर इसको buy करना है तो आप कर सकते हैं और सबसे पहले तो आप levels को जो है वो note कर लीजिए कि इसके अंदर यह अभी 109 रुपे का असपास का इसका price है आप current level के उपर buy करना चाहे तो कर सकते है और अगर आ 105 रुपे के आसपास आए अधा यहां पर लीजिए अगर buy chance यह नीचे आता यह देखें तो यह अगर नीचे नहीं आता तो आप रहना जाए तो इसलिए अगर आप सेफ खेलना चाहते हैं तो आप 2 बागों में buying कर सकते हैं और अगर आप कोई aggressive trader है अगर इसके अंदर aggressive trader है जो एवरेज है वह 107 रुपे के आसपास आता है और stop loss अगर आप मुझसे पूछे तो stop loss इसके अंदर 102 रुपे के आसपास मतलब कि यह 104 रुपे के थोड़ा सा नीचे आप stop loss लेकर चल सकते हैं या फिर जो भी आपकी मरजी आप चाहे थोड़ा सा ऊपर stop loss ले आप चाहे थो नीचे की ट्रेंड लाइन इसको यह 104 रुपे के आसपास यहां पर भी यह support निकल करा रहा है मतलब कि यह जो रेट कलर की लाइन है यह इसको यह आप अगर आप देखे तो यह 104 रुपे को अगर यह नीचे ब्रेक करता है तो यह ब्रेक आउट हुआ है उसका भी यह फिर से नीचे डाउं ट्रेंड इसका चालू हो जाएगा ऐसा लग रहा है लेकिन जैसे कि मैंने बताए इससे थोड़ा सा नीचे 102 रुपे के आसपास आप स्टोप लोस ले सकते हैं और चलिए अब आगे और यहां पर यह वीकली चार्ट है इसके अंदर भी मैं आपको कुछ खास दिखाने वाला हूँ और इसलिए मुझे यह चार्ट पसंद आया इसलिए मैं कहता हूँ कि वीडियो को पूरा देखते रही है क्योंकि अगर कुछ खास इन्फोर्मेशन एसी होती है कि जो आप मिस्स कर जाते हैं यहां पर सबसे पहले देखिए मसीडी का एक बुलिस क्रो और इसके अंदर टार्गेट किया हो सकता है सबसे पहले स्टोपलोस में आप खास नोट कर ले एक सो दो रुपे का रिस्क है और रिवोर्ट में अगर मैं कहूं तो सबसे पहले तो आप यहां पर यह हाई बनाया था मतलब की 120 रुपे यह इसका सबसे पहला टार्गेट इसका टार्गेट 120 रुपे से बढ़कर 120 रुपे को भी यह पार करकर उपर में यहां पर अगर देखे दो यह इसके अंदर इसके अंदर बाइंग कर सकते अपने स्टेडि कर चलिए अब और अब आप नीटल क्लीन यहां पर यह देख सकते हैं कि ब्लेक आउट हुआ है चलिए अब हम से टीसीएस का चार्ट भी देख लेते ही यहां पर अगर देखे तो हुआ क्या है सबसे पहले तो यहां पर MSD का एक various crossover होने की तयार है लेकिन हुआ नहीं है तो आप कहाई मत कीजिए देखिए यहां पर भी हुआ नहीं है अभी इसका result आने वाला है जिन लोगों को पता नहीं है वो में बता दू 11 अप्रिल को यानि की मंडे को इसका result आने वाला है तो इतनी तो यहां पर इसकी जो है कोस्ट आती है तो यहां पर इस लेवल के उपर मतलब की अगर मैं बात करूं से अच्छा खासा यहां पर एक प्रेशर बन सकता है इसके अंदर और वहीं यहां पर देखने को मिला हाला कि मुझे वीडियो पहले बनाना था लेकिन कुछ टाइम की क कमी की वज़े से मैं दो-तिन दिन बाद यह वीडियो बना रहा हूं लेकिन अगर आप देखे तो यहां पर यहीं पर इसने यह रिजिस्टन फेस किया आपने कॉन से प्राइस पर बाई किया है वह आप मुझे कॉमेंट करके बता सकते है जब अगर आपने बाई बाई तो अब आगे इसके अंदर किया किया जाए तो वह सबसे पहले तो इसकी यह ट्रेंड लाइन देख ले यह उपर की ट्रेंड यह रिजिस्टन यहां पर जो है 4000 रुपे के आसपास का फेस कर रहा है नीचे की तरफ अगर देखे तो यह 3400 के आसपास का एक जो है सपोर्ट जो यह फेस कर रहा है तो मतलब कि इसका जो गेफ है यह तकरीबन 600 रुपे के आसपास का यह गेफ है दोनों के बीच में तो इसके अंदर अब सबसे पहले जो मैंने बाप को बताया कि जो रिटेलर ज्यादा तर रिटेलर ने 3750 से 3850 के आसपास बाइ किया है तो उसने इसक के ऊपर निकला था अभी दो दिन पहले तब कुछी लोगों ने इसके अंदर बेचा होगा क्योंकि सबको एक्समेटेसन है कि इसका जो रिजल्ट अच्छा आएगा और यह चारजार प्लस चला जाएगा तो जब तक यह ज्यादा आता रिटेलर मतलब कि 50% डिटेलर इसके लेकिन आपको समझ में नहीं आएगा लेकिन जो इसके डिल डॉलर का रेवेन्यू है वह अगर अच्छा रहा जैसे की अंदर जो है इसका रिजल्ट जो है वह अच्छा आ सकता है लेकिन अगर थोड़ी से भी कमी रही रिजल्ट के अंदर तो फिर से यह जो है ती तीन आई थी लोवर हाई की यहां पर यह गिरावट इसको ब्रेक हुई है यह अगर आप ट्रेंड लाइन देखे तो और यहां पर अगर देखे तो यह सपोर्ट जो ले रहा था उसके अंदर भी यह जो है अब यह दूसरा जो है ट्रेंड लाइन में बनाई है तो मतलब कि यह चैलो है जो कि इसके अंदर अच्छी खासे तेजी आई थी यहां पर 3400 का हाई बना कर तो अब इसके अंदर इमीडियेटली अगर मैं रिजल्ट की बात करूँ तब तक इसके अंदर हो सकता है कि यह 3900 तक चला जाए और इसके अंदर अभी यहां पर जो है यह अपने सपो और कल इसके अंदर एक तेजी थोड़ी सी आ सकती है और रिजिस्टन सबसे पहला तो जो सेलिंग प्रेशर है वो 3900 के आसपा सी आएगा और इसके रिजल्ट में मंडे को अगर इसके रिजल्ट में अच्छी खासी जो एक्सपेटेशन से ज्यादा अच्छा आया को क्रोज करेगा और जब यह 4000 को क्रोज करेगा तो सबसे पहले जो इसका रिजिस्टन मतलब कि यह 4500 तक जाए गाई नहीं सबसे पहले यहीं सबका प्रशन है लेकिन 4500 से पहले अगर मैं आपको बता दू 4200 के आसपास चाल जाए 200 से 4250 यहां पर भी इसको एक रिजिस्ट करना जाते हैं माल तो आप इसके अंदर मतलब की आप कौंटेटी अगर आप चाहें तो 50-50 परसंड करके या पिर 33-33 परसंड करके मतलब किसे दो से तीन भागों में आप बेच सकते हैं सबसे पहले मैं बात करूं कि 2950 रुपे के आसपास या फिर 3900 के आसपास अगर यह ब यहां पर चाहेगा तो भी आपको दिक्कत नहीं रहेगी क्योंकि जो कि यह मतलब की अगर उपर भी जय गया तो भी आपके पास कुछ ना कुछ शेर्टों बचा ही हो गए और यहां पर अगर देखे तो यह वहीं चार्ट है जैसे कि मैंने बताया और यहां पर यह वीकली का प्राइस जैसे ही उपर होगा तो सबसे पहला रजिस्टेंट इसका 4200 से 4250 और उसके बाद यह 4500 तक भी जा सकता है अगर रिजल्ट काफी बढ़िया आया तो और आपके कुछ सवाल है तो मुझे नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं बाकी इस वीडियो में इतना ही और एक स्टेंडर्ड डिस्क्रेंवर अब जो भी काम करें जो भी का बाई या सेल करें या ट्रेड ले दोनों शेर में अब अपनी रिसर्च ज़रूर करें और हो सके तो अपने फाइनार एडवाजर की सला ले उसके बाद ही को एक्योड डिसीजन ले मेरी तरफ से कोई यह बा और एक कर दो भी को एक बाद आपने बाद च्रेंज़